हेलो एबरिवन तो केसे हो आज हम एस्प्रेंग करने जा रहे हैं दा फ्रूट अब एबल्यूशन एपिसोड टुएल और इस एपिसोड का नाम है बिफॉर आ न्यू इट इस दा फैनल एपिसोड और हाँ यह सही में लास्ट एपिसोड है सीजन वन का पहले तो हम बात करते ह कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था डिमल और आर्मी विंबर्ग इंपैर के और जा रहे होते हैं और यूद छिड़ जाता है अब आगे एपिसोड के स्टार्टिंग में सीची और बरना को दिखाया जाता है बरना काता है वे बहुत सारे हैं सभी लोग मोस्टर से लड पार रहे होते हैं केवल राजा शिची और बरना को छोड़के वे लोग बैटल को उपर से देख रहे होते हैं तब हमें पता चलता है कि वे लोग फीका पड़ गये है डैमन्स के आगे और सीची कुछ सोच रहा होता है कि कैसे वाओ उन सब को रोक सके फिर बहा कहता है कर रहा होता है कि वह कुछ नहीं कर पाएगा लेकिन वह जादू काम कर जाता है और जादू सभी मोशर पर बिजली गिराती है और सीची पर जैज्मेंट जादू एक्टिवेट हो जाता है फिर भागवान को धन्यवाद करता है क्योंकि जैसा वह चाहता था ठीक वेसा ही वहाएं दूसरी ओर क्रिस को दिखाया जाता है और बढ़ परहसान होता है कि मोशर कैसे हार गहे और तब ही महां लॉड ऑफ जैस्टिस उस क्रिस पर बिजली गिराती है शीची को दिखाया जाता है उसका लेबल अफ होता है जिन जिन मोशर को बाप मारता है उन सभी का पा होता है और कहता है तुम अपनी सकती से हमारे राज की रख्षा करो और राजा नीचे चला जाता है या देखने के लिए कि दिवारों को कितना नुक्सान हुआ है सभी लोग वहां आते हैं और सीची से उसका हाल पूछते हैं सीची बिल्कुल ठीक होता है फिलोग सीची से फिर वह सीरियस आवाज में कहता है मेरा मतलब यहां नहीं था वह चाहता था कि सीची उसके अकैडमी का टीचर बने काना जुगी को दिखाया जाता है उसे देखकर सभी स्टुडेंट्स अपना नजर नीचे कर लेते हैं और यहां देखकर काना जुगी को अच्छा नहीं लगता लेकिन वह कर भी क्या सकती थी बरना सीची से पूछता है तुम्हारा क्या ख्याले टीचर बनने के बारे में सीची को समझ में नहीं आता है कि बरना ऐसा क्यों चाहते हैं तब बरना बताता है सीची ने जो स्पेल यूज किया है मौस्टर्स को मारने के लिए वह बह बरना पुछता है आकिर क्यों सिची बताता है उसने लुसी को एक प्रोमिस किया है जब तक वह यहां वापस ना आ जाए तब तक वह यहां से जाने सकता बरना उसके बातों को समझ जाता है फिर बताया जाता है कि सिची भी नहीं चाहता है कि वह अपना दोस्तों को छोड़ क कर जाए फिर बर्णा बोलता है कैसा हुआ अगर सारिय मेरे ऐकेडमी में आए एक student बनकर और आर्टोर्य आए एक teacher बनकर छोल Skill पर एक चिस्टेन्ट बनकर कोई फर्क ने पड़ता और और लीगा उसके सीची जाएगा, वहाँ ये दोनों भी जाने को रेडी है, फिर ओलिगा कहती है, जहां कहीं भी सारे लोग जा रहे हैं, वहाँ में भी जाओंगी, फिर बरना बताता है, तो तेह हो गिया है, कि हम सभी लोग मैजिक अकडमी जाएंगे, जब लूसी वापस आएगी, सीची को क्योंकि उसे दोबारा स्कूल लाइब जाने का मौका मिलेगा, सीच चेंज होता है, लोग मैजब के बाहर होता है, और उसे यकिन नहीं हो रहा होता है, कि सीची उसे कुछ अच्छा खाना खिलाने जा रहा है, सीची कहता है, अभी लूसी को आने में कुछ दिन लगेंगे तो दोने खाना खा रही होती है, तब सिची सोच रहा होता है, हमारे पास अभी कुछ दिन बाकी है, मैजी अकेडमी जाने के लिए, फिर वा सोचता है, कि जो दिन उसके पास बचे हैं, उन दिनों में वो सब को डेट पिले जाएगा, फिर वा अर्तुरिया को डेट करता है, सारिया बताती है, कि उसे बुरा लग रहा था, कि वा यहां पर अकेले रहा जाती, इसलिए अब वो तीनों साथ में जाते हैं, उलिगा कहती है, मुझे आप लोगों से खुशी हो रही है, कि आप मुझे यहां ले आए, उलिगा खेल रही होती है, और सारिया और सारिया और मस्ती कर रही है फिर सीची सार्या से कहता है बहुत कुछ हो गया है और उसे धंवा座 करता है कि वह उसके लाइफ में आई और उसे प्यार कही और उसे लब यू कहता है साय खोशी का मारे रोने लगती यह देखर वे बच्चे लोग कहते हैं देखो इस आदमी ने उसे रूला दिया या एक बुरा आदमी है फिर शीची उने समझाता है और उसके साथ खेलने लगता है वे लोग खेल रहे होते हैं तभी वहाँ एक होट एयर वेलून आता है और उसमें कुछ लोगों का फोटो हो और अब पेंटिंग सो स्टार्ट होता है फिर अनॉंसर एक आदमी से मिलाता है वह आदमी इस सो करजज होता है और वह आदमी टरेंटेड आर्टिस्ट होता है मैं बतातू कि उसका नाम लियोन बर्गर होता है शीची को उसका नाम कहीं सुना सुना सा लगता है फिर पेंट सोर्या कहती है सिची तुम्हारा दोस्तों ऐस सांदार कलाकार है सालिया गुबाव बेयंटेंगusなलो दिखता है माह दोलने कुबाव भैंटी Arguization geschafft ऐपाई परते है के लेवल बताता है कि उस्सकार या5 एपने फिलिंग से बनाई या थाधिस फैनल कॉंटेस्टेंस को बुला उसने उस सक्स की पेंटिंग बनाई है जिसने उसे इस पेंटिंग कॉपनिशन में भाग लेने के लिए हिमत दिया है और वास सक्स और कोई नहीं सीची होता है फिर हमें पता चलता है कि मैं सीची को एक हीरो मानती है और उसे धन्यवाद करती है क्योंकि उसी की वज़े से मैं challenges को face करना सीख जाती है सीची जा सुनकर मन हिमन खुस हो रहा होता है उसके बाद मैं उस painting competition में first आती है मैं सीची को बताती है उसे लियोन बर्गर की तरफ से एक offer आया है और वा आगे इसकी पढ़ाई करेगी मतलब painting सीखेगी फिर मैं नराध होकर कहती है मुझे यह city छोड़ना होगा क्योंकि वा कहीं ओर जा रहे है painting सीखने के लिए और मैं कहती है एक बार उसका fly complete हो जाए तो वा उसकी painting बनाएगी फिर मां कले आता है और वा बताता है कि क्रेंट पाउस से बुला रहे है और वा चली जाती है scene change होता है Lucy और सभी वेलक्रिस वापस आ जाते है Lucy बताती है उसने सुना है कि सीची बरबादोन अकेडमी जा रहा है बर्मा के साथ सीची हां कहता है और बत भूलता है कभी टाइम मिले तो मिलने जरूरा न scene change होता है क्रिस को दिखाया जाता है उसका magic बॉल उसे बात कर रहा होता है वा कहता है तुम डिप्रेट दिखाये पड़ते हो असल में वा लेस्टर से बात कर रहा होता है एंग्रिया कहती है जो पिक हमेशा से हारता चला आ रहा है वा एक बर फीर हार गया तभी वहाँ डिमन लोड आग के रूप में आता है क्रिस कहता है तुम मुझे वापस लाने में इतना देर क्यों कर रहे हो क्रिस बताता है कि वा उसे वापस लाने के लिए लगा हुआ है फिर एंग्रिया उसे उपाय देती है और बताती है सभी लोग अभी बरबदर अकेडमी में है और उनका नेस्ट हमले का प्लैन वहीं अकेडमी में बन रहा है कानाजुकी को दिखाया चाता है वा सोच रही होती है जब वा अकेडमी में गुम रही होती है तब उसे एक लड़की मिलती है जो सिची को ढून रही होती है काना जुकी उसे पुछती है वा सिची को क्यों ढून रही है वा बताती है सिची ने उसकी मदद की थी बहुत साल पहले इसलिए वा उसे मिलना चाहती है सिंचेंज होता है सिची एकेडमी जाने के लिए त्यार होता है और सबी लोग उसकी तारिव कर रहे होते हैं और शीची वहाँ से निकल पड़ता है जब वह जा रहा होता है तब उसे एक आदमी मिलता है लेकिन सीची उसे नहीं जानता है और वह आदमी बताता है कि वह नेट्स सीजन का मैंन करेक्टर है और यह एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है और सीजन वान का दी इंड हो जाता है थांक्स फूर वाचिंग और इसे सपोर्ट करते रहें